आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो हमारा क्वेश्चन है pea, groundnut, wheat, maize, barley, castor, sunflower. In how many plants endosperm is formed? Seven, four, three या Five. तो इन सब में से हमें बताना है किन प्लांट्स में endosperm फॉर्म होता है। सो, सबसे पहले हम देखेंगे हमारे दो टाइप के प्लांट्स होते हैं। पहले होते हैं हमारे एंडोस्पर्मिक प्लांट्स। तो ये हमारे वो प्लांट्स होते हैं जिनमें हमारा endosperm प्रेजेंट होता है सीड्स में। सो दे हैव endosperm, जो हमारा न्यूट्रिटिव टिश्यू होता है वो इनमें प्रेजेंट होता है मैच्योर प्लांट में भी, और हम बोल सकते हैं मैच्योर सीड में भी। तो इसके अंदर जो हमारे सारे सिंगल कॉटिलेडन वाले प्लांट्स होते हैं जो कि मोनोकॉट्स होते हैं वो आ जाते हैं। सो इन सब में से जो हमारे थ्री हैं Wheat, सो हम लिख लेंगे सबसे पहले Wheat जो हमारा गेहूं होता है, फिर आ जाएगा हमारा जो Barley होता है वो Barley, और जो हमारा होता है Maize. तो ये तीनों हमारे मोनोकॉट्स होते हैं, इनमें endosperm प्रेजेंट होता है। और जो हमारे दूसरे टाइप के प्लांट्स होते हैं वो होते हैं हमारे नॉन एंडोस्पर्मिक प्लांट्स। तो इनमें नाम से ही पता चल रहा है इनमें endosperm एब्सेंट होता है। सो इसमें कोई endosperm नहीं प्रेजेंट होता है हमारे मैच्योर सीड्स में। No endosperm in mature seeds. तो इसके अंदर हमारे जो सारे डाइकॉट्स होते हैं वो आ जाते हैं जिनके पास दो कॉटिलेडन्स प्रेजेंट होते हैं। तो इन सब में से जो हमारे आ जाएंगे इसमें वो होगा Pea, जो हमारे Groundnut होता है मूंगफली वो, और जो हमारा नेक्स्ट आ जाएगा Castor, वो भी हमारा डाइकॉट होता है, और Sunflower. सो ये सारे हमारे हो गए नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स। तो हमें बताना है एंडोस्पर्मिक, मतलब जिनमें endosperm प्रेजेंट होता है। सो थ्री हमारे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, that is wheat, maize and barley.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।